Welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2022 में। Environment के करंट अफेयर्स के रिवीजन का ये हमारा पांचवां लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम January महीने के Environment के करंट अफेयर्स को रिवाइज करेंगे।
आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए है कि हमारे पास इस Prelims 2022 के लिए कुछ कोर्सेज हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सबसे पहले इसमें एक Prelims क्रैश कोर्स की बात हो रही है जिसका नाम तेजस है। इसमें आपको 250 प्लस आवर्स के वीडियो लेक्चर्स, इसमें आपके करंट अफेयर्स और स्टैटिक दोनों इंक्लूडेड हैं, काफ़ी सारे टेस्ट फुल लेंथ और सेक्शनल, और वीकेंड डाउट सेशंस वगैरह सब कुछ है इसमें। इसमें आपको फ्री सी सैट के क्लासेस और उनके टेस्ट सीरीज भी मिलती है। बट स्टिल अगर आप केवल टेस्ट सीरीज में ज्वाइन करना चाहते हो, आपको वीडियो लेक्चर्स नहीं चाहिए, आपका रिवीजन ऑलरेडी चल रहा है अच्छा, तो आप उसके लिए लास्ट माई लीप ज्वाइन कर सकते हो। इसमें आपके 19 सेक्शनल टेस्ट हैं, 5 करंट अफेयर्स के टेस्ट हैं, 15 फुल लेंथ टेस्ट हैं, 4 सी सैट के टेस्ट हैं। इसको ज्वाइन करने के लिए आप D P P dot only I S dot in पर ज्वाइन कर सकते हो। एट द सेम टाइम एक सी सैट के लिए प्रोग्राम है जो कि ऐसे स्टूडेंट्स को केटर करता है जिनका सी सैट वीक है। तो सी सैट एक्सपर्ट प्रोग्राम आपके सभी सी सैट के टॉपिक्स को कवर करता है वीडियो लेक्चर्स के फॉर्म में, और छोटे-छोटे हैंडआउट्स भी हर लेक्चर के बाद आपको मिलते हैं प्रैक्टिस के लिए, और लास्ट में कुछ फुल लेंथ टेस्ट हैं इसमें। इसके अलावा अगर आप 2023 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप हमारे प्रारंभ बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको एक फुल फाउंडेशन बैच के तरीके से सारी रिक्वायरमेंट्स यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से फुलफिल की जाती है। इसमें वीडियो लेक्चर्स भी हैं, स्टडी मटेरियल्स भी हैं, टेस्ट सीरीज भी हैं, मेंटोरशिप भी है, इंटरव्यू गाइडेंस भी है, सब कुछ इसमें आपको मिलेगा। अगर आप इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हो तो आप video dot only I S dot in पे विजिट करो। याद रखना कि तेजस प्रोग्राम के लिए भी आपको video dot only I S dot in पर ही विजिट करना है। अगर आपको कोई भी डाउट आता है इन सभी बैचेस से रिलेटेड तो आप हमें सिंपली इस नंबर पर कॉल कर सकते हो या फिर info at the rate only I S dot com पर हमें मेल ड्रॉप भी कर सकते हो। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं।
इंडियन पैंगोलिन के बारे में है। रेडियो टैग्ड इंडियन पैंगोलिन को अभी हाल ही में नंदनकानन जूलॉजिकल पार्क में छोड़ दिया गया। टैगिंग की जाती है ताकि उनकी एक्टिविटीज़ को ट्रेस किया जा सके। इसके बाद कुछ सॉफ्ट प्रोटोकॉल्स भी रिलीज़ किए गए हैं और कैसे उनकी मॉनिटरिंग की जाएगी उसके भी प्रोविजंस तैयार किए गए। पैंगोलिन के बारे में बात करते हैं। पैंगोलिन एक मैमल है जिसके शरीर के ऊपर स्केल्स पाए जाते हैं, यानी कि स्केली एंट ईटर मैमल है। चींटियों को खाना इसे पसंद होता है। इसके शरीर पर ऐसे स्केल्स पाए जाते हैं जैसे कि आप इमेज में देख सकते हैं, जो परतदार होते हैं। इनकी जो स्केल्स होती हैं वो बड़ी होती हैं, प्रोटेक्टिव होती हैं, वो इस मैमल को बचाते हैं किसी भी जो भी शिकार करने वाले जीव हैं उनसे। और जो इनके स्किन की ये स्केल्स होती हैं ये केराटिन की बनी होती हैं। केराटिन वाला क्या है? केराटिन होता है एक प्रकार का प्रोटीन। ध्यान दीजिएगा, ये वही प्रोटीन है जिससे ह्यूमंस में हमारे नाखून और बाल बने होते हैं। तो कुछ बहुत स्पेशल नहीं है, काइंड ऑफ प्रोटीन ही है और उसी प्रोटीन से हमारे भी नेल्स और बाल बनते हैं। लेकिन इंडियन पैंगोलिन को या पैंगोलिन्स को अक्सर उनके इन्हीं स्केल्स के लिए मार दिया जाता है। बड़ी सारी भ्रांतियां हैं कि कई सारी बीमारियां ठीक की जा सकती हैं इन स्केल्स से। भाई वो भी केराटिन के बने हुए हैं, इंसानों के नाखून भी केराटिन के बने हुए हैं, तो अगर इससे कुछ बात बन रही है तो उन्हें खुद के अपने नाखून उखाड़ के दवा बना लेनी चाहिए। लेकिन इंसान तो ठहरा बुद्धिमान, भला क्यों करेगा अपना नुकसान। इन दैट केस इन जीवों को मार दिया जाता है। ये एकमात्र नोन मैमल है अर्थ का जिसके पास इस प्रकार के फीचर्स हैं। डाइट क्या है? कीड़े मकोड़े खाता है, इंसेक्टिव इंसेक्टिवोर है, नॉक्टर्नल है, रात में चलना पसंद है इसे। ये बेसिकली चींटियों को और टर्माइट्स यानी कि दीमक को खाता है और इसके लिए अपनी लंबी सी जुबान का इस्तेमाल करता है और उसी जुबान का इस्तेमाल करके वो इन भोली भाली चींटियों को जान से मार देता है या दीमकों को खा जाता है। देखिए वैसे तो पेंगोलिन की आठ स्पीसीज होती हैं, उनमें से दो ऐसी हैं जो India में मिलती हैं। एक का नाम तो इंडियन पेंगोलिन ही है और दूसरा चाइनीज़ पेंगोलिन। अजीब लगेगा बट चाइनीज़ पेंगोलिन भी India में पाई जाती है। बात करते हैं पहले इंडियन पेंगोलिन की। इंडियन पेंगोलिन भारत के एक बहुत बड़े हिस्से में पाई जाती हैं, इंक्लूडिंग जो हिमालयाज़ का रीजन है, नॉर्थ ईस्ट रीजन है, वहाँ पे। जो स्पीसीज है इंडियन पेंगोलिन की, वैसे तो ये एरिड रीजन में मिलते हैं, बांग्लादेश में, पाकिस्तान में, नेपाल और श्रीलंका में भी मिल जाते हैं। आईयूसीएन स्टेटस जो इनका है वो इंडेंजर्ड है। Wild life protection act of 1972 के शेड्यूल वन में है। बात करेंगे चाइनीज पेंगोलिन की। ये वियतनाम, थाईलैंड, कंबोडिया और नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट जो India का है वहां पर मिल जाते हैं। आईयूसीएन स्टेटस क्रिटिकली इंडेंजर्ड है और wild life protection act of 1972 के शेड्यूल वन में है। तो दोनों का स्टेटस अलग है, ये ध्यान दीजिएगा। इंडियन पेंगोलिन इंडेंजर्ड है जबकि चाइनीज वाला क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ठीक है। नंदनकानन जूलॉजिकल पार्क की बात करते हैं। उड़ीसा में लोकेटेड है, नाइनटीन सिक्सटीज़ में इसे इनॉग्रेट किया गया था। ये पहला जू था भारत का जो वाजा का हिस्सा बना। वाजा क्या है? ये कोई बाजा नहीं है, वाजा का एक फुल फॉर्म है, that is World Association of Zoos and Aquarium. वाजा एक ग्लोबल अलायंस है जिसमें रीजनल जो भी जू या एक्वेरियम्स हैं वो उनका हिस्सा होते हैं, जो एनिमल्स को बचाने का काम कर रहे हैं। और एक लीडिंग जू है ये जहां पर इंडियन पेंगोलिन या व्हाइट टाइगर्स की ब्रीडिंग करवाई गई। Leopard, mouse deer, lions, rat, vultures, इन सभी लोगों को यहाँ पे ब्रीड किया गया ताकि उनकी संख्या को बढ़ाया जा सके। ये दुनिया का पहला कैप्टिव क्रोकोडाइल ब्रीडिंग सेंटर भी बना, जहां घड़ियाल को 1980 में कैप्टिविटी में ब्रीड करवाया गया।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल फिम्ब्रिस्टाइलिस सुनीली और नियानोटिस प्रभुई के बारे में है। अच्छा, यहाँ पे सुनीली और प्रभुई कुछ इंडियन जैसा लग रहा है ना, एक्चुअली में ये नाम ही है, आपको समझ में आ जाएगा। अभी एक्चुअली में दो नए प्लांट स्पीसीज को रिपोर्ट किया गया है वेस्टर्न घाट के रीजन से, एक तिरुवनंतपुरम से और दूसरा वायनाड डिस्ट्रिक्ट से।
देखिए, ये जो पहला वाला है फिम्ब्रिस्टाइलिस सुनीली, ये सी एन सुनील जी हैं जो कि रिटायर्ड प्रोफेसर हैं, रिसर्च गाइड रहे हैं बॉटनी के एस एन एम कॉलेज में, एक प्लांट टेक्सोनॉमिस्ट रहे हैं, उन्हीं के नाम पे इसका नाम रखा गया है। तो उनका नाम सुनील था तो इसके आगे सुनीली जोड़ दिया गया। फर्दर ये पेरिनियल प्लांट है, साल भर उगता है, एक फैमिली से बिलोंग, बिलोंग करता है, साइपरेसी फैमिली वगैरह यूपीएससी खैर पूछती नहीं है। 20 टू 59 सेंटीमीटर लंबा हो सकता है। इसे वेस्टर्न घाट में 1100 मीटर की ऊंचाई पे पाया गया है। इसे आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इनका जो जीनस है या जो इनकी फैमिली है उसके जो भी ये, अ, ग्रास हैं उन्हें डेटा डिफिशियंट कैटेगराइज किया गया है। हम नियानोथिस प्रभुई की बात करते हैं, इसे के एम प्रभु कुमार जी के नाम पर नाम दिया गया है। ये एक, अ, रिसर्च रहे हैं, रिसर्चर रहे हैं फ्लावरिंग प्लांट को लेकर वेस्टर्न घाट के रीजन में, उन्हें ही रिकॉग्नाइज किया गया है। जो चेमरा पीक है वेनाद ग्रासलैंड के रीजन में, वहीं पर इसे डिस्कवर किया गया। फैमिली रूबिएसियाई से बिलोंग करता है, 70 सेंटीमीटर तक लंबा हो सकता है। इसमें कई सारे फ्लावर्स होते हैं जो पेल पिंक कलर के होते हैं, ठीक है। इसके जो पीटल्स यानी कि पत्ते होते हैं।
हमारा next article National Tiger Conservation Authority यानी कि एनटीसीए के बारे में है। 19वीं मीटिंग हुई है नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी की यूनियन मिनिस्टर फॉर एनवायरनमेंट की चेयरमैनशिप में। इसके साथ ही साथ एक और इनिशिएटिव लॉन्च किया गया, एक्शन प्लान लॉन्च किया गया है। किस उद्देश्य से? कि India में चीता को इंट्रोड्यूस किया जाए। तो क्या चीता India में नहीं पाए जाते? कभी किसी जमाने में पाए जाते थे, अब तो नहीं पाए जाते, लेकिन लग रहा है कि अब पाए जाएंगे, because एक बार फिर से हम चीता को India में इंट्रोड्यूस करने वाले हैं। ये बात भी करेंगे, लेकिन उसके पहले जानेंगे एनटीसीए के बारे में। एनटीसीए को, एनटीसीए का फुल फॉर्म पता है ना, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी। 2005 में इसे बनाया गया था टाइगर टास्क फोर्स की रिकमेंडेशन पे। स्टैच्यूटरी बॉडी है। स्टैच्यूटरी बॉडी का मतलब समझते हैं ना आप, मतलब इसके लिए कोई कानून आया होगा, किसी एक्ट के तहत इसे बनाया गया होगा। इसे बनाया गया है Ministry of Environment Forest and Climate Change के तहत, मतलब ये काम इस मिनिस्ट्री के तहत करता है, लेकिन है स्टैच्यूटरी बॉडी, मतलब एक कानून तो रहा होगा। तो इसके लिए जो कानून है that is Wild Life Protection Act of 1972, Wild Life Protection Act of 1972 के तहत ही इसे कंस्टिट्यूट किया गया है, and that's why it is a statutory body. Objective इसका पहला तो ये था कि प्रोजेक्ट टाइगर के तहत जो भी प्रावधान हैं उन्हें एक लीगल बेसिस दे दिया जाए ताकि उन्हें जरूर से इंप्लीमेंट कर लिया जाए। दूसरी बात ये थी कि सेंटर स्टेट के बीच में एक रिलेशनशिप स्टैब्लिश की जाए एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के थ्रू, ताकि जो भी टाइगर रिजर्व्स राज्यों में हैं उनमें अच्छे तरीके से वहां के जीवों का ध्यान रखा जाए या बेसिकली टाइगर्स का ध्यान रखा जाए। तीसरी बात कि पार्लियामेंट को एक इंसाइट देना कि टाइगर्स की क्या कंडीशन है देश में। और सबसे लास्ट में जो भी लोग ऐसे एरियाज में रहते हैं जहां पर टाइगर रिजर्व है उनकी लाइवलीहुड का भी ध्यान रखना है। Action plan for introducing cheetah in India, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, इस पर भी ध्यान देते हैं। ध्यान दीजिएगा कि उन्नीस सौ बावन यानी कि 1952 के पहले India में चीता हुआ करते थे।
लेकिन इंसानों की बहुत ही बहादुरी की वजह से हमने उनका पूरी बहादुरी से शिकार करके उन्हें जान से मार दिया और हमने एक और सफलता हासिल की और चीता को पूरी तरीके से खत्म कर दिया। तो एक प्रजाति को हमने भारत से नस्ते नाबूद कर दिया और ये मानवता की बहुत बड़ी जीत रही, जिसके बाद चीता भारत से पूरी तरीके से खत्म हो गए। जब भारत गुलामी की जंजीरों में जकड़ा हुआ था तो चीता को एक्सटिंक्ट करके हमने अंग्रेजों का लालच भी पूरा कर लिया और राजे रजवाड़ों के शौक भी पूरे हो गए। लेकिन हमने ये सफलता हासिल की और चीता को खत्म कर दिया। लेकिन उसके बाद हमें इस बात का एहसास हुआ कि हमने किया क्या है और अब हम चाहते हैं कि हमारे पास एक बार फिर से जो एक मैजेस्टिक एनिमल है वो हमारे देश में आए। इसी वजह से हम उसे ट्रांसलोकेट करने की प्लानिंग कर रहे हैं। 8 से 12 चीता इंट्रोड्यूस किए जाने वाले हैं जो उम्मीदतन आएंगे साउथ अफ्रीका, नामीबिया और बोत्सवाना से। इन्हें लाया जाएगा कूनो पालपुर नेशनल पार्क में, जो कि मध्य प्रदेश में सिचुएटेड है। अगर ऐसा हो पाया तो ये दुनिया का पहला इंटरकॉन्टिनेंटल चीता रिलोकेशन प्रोजेक्ट होगा, जहां पर एक कॉन्टिनेंट से चीता को दूसरे कॉन्टिनेंट पर लाया जाएगा। अगर हम ऐसा कर पाए तो निश्चित तौर पर यह एक अच्छी बात होगी। इसी दौरान वाटर एटलस भी रिलीज किया गया। वाटर एटलस को रिलीज किया गया है ministry of environment forest and climate change के द्वारा। भारत में जो भी ऐसे टाइगर बियरिंग एरियाज हैं उसके भीतर जो भी वाटर बॉडीज हैं उनका एक एटलस होगा। वहां पर वाटर का लेवल क्या है, वाटर बॉडी किस कंडीशन में है, इसकी सारी जानकारी इस एटलस से हमें मिल जाएगी। यहाँ पे जो भी बॉडीज हैं अलग अलग जगहों पे उनका पूरा डेटा मिल जाएगा, जैसे कि Shivalik hills, Gangetic plain, central Indian landscape या ईस्टर्न घाट, वेस्टर्न घाट, इन सभी जगहों पे जो भी वाटर बॉडीज हैं उसकी जानकारी हमें यहाँ से मिल जाएगी। यहाँ पर देखिए जो एटलस है उसको रिमोट सेंसिंग डेटा या जीआईएस जो भी लोकेशन होती है हम उसको ज्योग्राफी के साथ लिंक करके उसका डेटा तैयार कर लेते हैं, तो उसका भी इस्तेमाल किया जाएगा। चीता के बारे में बात करें तो चीता को साइंटिफिकली कहा जाता है एसिनोनिक्स जुबैतस। ये अफ्रीका और सेंट्रल ईरान के नेटिव हैं। दुनिया का सबसे तेजी से दौड़ने वाला एनिमल है ये। ये 80 से 120 किलोमीटर पर आवर की स्पीड अचीव कर सकता है। ये सेरेंगेती में जो सवाना का रीजन है, अफ्रीका का एक रीजन है ये सेरेंगेती का, वहां पर पाया जाता है। जो हिली डेजर्ट है ईरान का और सहारा रेंजेस, सहारा का जो रीजन है वहां पे जो माउंटेन रेंजेस है वहां पर भी मिल जाता है। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में वल्नरेबल है। India में खत्म हो चुका है लेकिन दुनिया के अन्य देशों में है, that's why ये अभी भी वल्नरेबल है। जो हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है वो एशियन वाटर बर्ड सेंसस के बारे में है। दो दिनों का जो एशियन वाटर बर्ड सेंसस था ये आंध्र प्रदेश में कंप्लीट हुआ। जो एक्सपर्ट्स थे वो बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री Society के एजिस में, उसके अंडर में ही अपना ये पूरा रिसर्च, ये जो सेंसस है वो कर रहे थे। इस सेंसस की शुरुआत देखिए 1987 में की गई थी। यूपीएससी इंटरेस्टेड रहती है कि इनिशिएटिव कब लिया गया। अब कई बार वो ट्रिक कैसे करते हैं, अभी 1987 का है ना, लिख देंगे रिसेंटली स्टार्ट हुआ। अब 1987 रिसेंटली तो नहीं हो सकता, तो ऐसे वो ट्रिक करते हैं। ये इवेंट हर साल जनवरी में होता है, एनुअल एक्सरसाइज है। यहाँ पे जो वेटलैंड में वाटर बर्ड्स आती हैं उन्हें हम काउंट करते हैं कि कहाँ पे कितनी आई, जो सेंट्रल एशियन फ्लाईवे है उसका कितना यूज हुआ, इन सभी चीज़ों को इवेलुएट किया जाता है।
इसे कंडक्ट किया जाता है वेटलैंड इंटरनेशनल के द्वारा। रिपीट करता हूं आपके लिए, एशियन वाटर बर्ड सेंसस को कंडक्ट किया जाता है वेटलैंड इंटरनेशनल के द्वारा और ये global water bird monitoring programme का हिस्सा भी होता है, जिसे कई बार आम बोलचाल की भाषा में इंटरनेशनल वाटर बर्ड सेंसस यानी कि आईडब्ल्यूसी कहा जाता है। आईडब्ल्यूसी जो है ये एक मॉनिटरिंग प्रोग्राम है जो कि एक सौ तिरालीस, वन फोर्टी थ्री कंट्रीज में चलता है, जिसके जरिए वेटलैंड साइट्स पर वाटर बर्ड्स के नंबर्स को काउंट किया जाता है। वेटलैंड इंटरनेशनल एक global not for profit organisation है जिनका काम वेटलैंड्स के कंजर्वेशन और रिस्टोरेशन का है। एडब्ल्यूसी यानी कि एशियन वाटर बर्ड सेंसस, ये वेटलैंड इंटरनेशनल साउथ एशिया जो है उसने बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री Society के साथ मिलकर India में कंडक्ट किया। तो India में कंडक्ट करने में ये दो एंटिटीज इन्वॉल्व रही। जो सेंसस है उसमें कई सारी फाइंडिंग्स निकल के आई। दिल्ली एनसीआर के रीजन में जो ओखला बर्ड सेंचुरी है, संजय लेक है और हस्तिनापुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, वहां पे क्या निकल के आया फाइंडिंग में? हस्तिनापुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की स्थिति बढ़िया है। पिछले साल जहां केवल 38 वाटर बर्ड स्पीसीज वहां देखी गई, ये नंबर इस साल बढ़ के 45 रहा। हालांकि ओखला बर्ड सेंचुरी में सिचुएशन पिछले साल की तुलना में अच्छी नहीं। पिछले साल हमें 73 स्पीसीज दिखी थी और इस बार महज 47। और संजय लेक में भी स्थिति पिछले साल की तुलना में कमजोर रही। केवल यहाँ पे देखिए जो ओखला बर्ड सेंचुरी है केवल एक ही माइग्रेटरी स्पीसीज दिखी, नदन सोवलर, और जो संजय लेक है वहां पे दो, ग्रेट कॉर्मोरेंट और यूरेशियन कूट। तो मतलब ये पिछले साल की तुलना में कम है। वाटर बर्ड्स क्या होती हैं? वो वाटर बर्ड्स ऐसी बर्ड्स होती हैं जो इकोलॉजिकली वेटलैंड्स पे डिपेंडेंट होती हैं, उसी रीजन में रहना पसंद करती हैं, वही फीड करती हैं, वही उनका निश्चय होता है। और अगर ये वहां पर है मतलब वेटलैंड की हेल्थ अच्छी है, अगर ये वहां नहीं है मतलब वेटलैंड्स जो हैं उनकी स्थिति पहले की तुलना में खराब है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल रेड सैंडर्स के बारे में है। आईयूसीएन ने यानी कि international union for conservation of nature ने अभी हाल ही में रेड सैंडर्स को इंडेंजर्ड कैटेगरी में डाल दिया, जो उनकी रेड लिस्ट, रेड लिस्ट है उसमें। इसके पहले इसे नियर थ्रेटेंड क्लासिफाई किया गया था 2018 में। अच्छा, अभी हाल ही में एक मूवी आई है, साउथ इंडियन मूवी है, टाइटल था पुष्पा। इस मूवी की जो सेंट्रल थीम है वो रेड सैंडर्स यानी कि चंदन की लकड़ी ही है। हालांकि उसमें रेड सैंडर्स के कंजर्वेशन की थीम अभी तो नहीं है, अ, बता रहे थे कि ये उसका पहला पार्ट था। रेड सैंडर्स का जो इलीगल ट्रेडिंग होती है उसी के सेंटर में वो मूवी है। कंजर्वेशन पे तो अभी खैर कुछ नहीं है, मे बी सेकंड पार्ट उसका आएगा तो हो सकता है ऐसा उसमें कुछ हो। जो रेड सैंडर्स है वो एक इंडियन एंडेमिक ट्री स्पीसीज है। एंडेमिक होने का मतलब है कि ये एक स्पेसिफिक ज्योग्राफिकल एरिया में ही आपको मिलेगी। तो बेसिकली ये जो हमें मिलता है वो मिलता है ईस्टर्न घाट में। ईस्टर्न घाट में जो आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और कर्नाटका के कुछ रीजन्स हैं वहां पर बेसिकली हमें रेड सैंडर्स या चंदन की लकड़ी देखने को मिलती है। चंदन की लकड़ी अपने आप में बहुत प्रेशियस होती है, बहुत कीमती होती है। इसको उगने के लिए रॉकी या डिग्रेडेड लैंड चाहिए होती है, रेड सॉइल चाहिए होती है, हॉट एंड ड्राई क्लाइमेट चाहिए होता है। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में अभी इसे इंडेंजर्ड कर दिया गया है, साइट्स के अपेंडिक्स 2 में है और wild life protection act of 1972 के शेड्यूल 2 में है। इसमें कुछ थेरेपेटिक प्रॉपर्टीज होती हैं, मतलब ये कई तरीके की बीमारियों को ठीक कर सकता है।
कुछ कॉस्मेटिक और मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं, मतलब आप चेहरे पे चंदन का लेप लगाते हैं तो वो चेहरे में ग्लो लेके आता है, ठीक है। फर्दर पहले के लोग जो होते थे सिर दर्द होने पे भी वो जो चंदन का लेप है वो माथे पे लगा लिया करते थे, कहते थे उससे आराम मिल जाता है। तो कुल मिला के कॉस्मेटिक मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ तो रेड सैंडर्स में होती हैं। इसके अलावा फर्नीचर इंडस्ट्री में इसकी बहुत डिमांड होती है और जो इंस्ट्रूमेंट बनते हैं म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, उसमें भी इसका काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पर देखिए, इस लिहाज से आप समझ सकते हैं कि जो एक टन रेड सैंडर्स होता है उसकी कीमत इंटरनेशनल मार्केट में 50 लाख टू 1 करोड़ हो जाती है। And that is the reason कि इस लकड़ी को बहुत इलीगली ट्रेड किया जाता है। थ्रेट इसी वजह से है, स्मगलिंग, कई बार फॉरेस्ट फायर, कैटल ग्रेजिंग और कई सारे एंथ्रोपोजेनिक थ्रेट्स हैं जिनकी वजह से रेड सैंडर्स को खतरा बना रहता है। हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो ओरंग नेशनल पार्क के बारे में है। हाल ही में गवर्नमेंट ने एक नोटिफिकेशन इशू किया है जिसके तहत ओरंग नेशनल पार्क को उसके साइज का 3 गुना बढ़ाने की प्लानिंग चल रही है, मतलब उसका साइज बढ़ा दिया जाएगा। जो ओरंग नेशनल पार्क है वो आपको आसाम में मिलेगा। आसाम में ये देखिए नॉर्थ ईस्टर्न रीजन का मैप है और ये है ओरंग नेशनल पार्क की लोकेशन जो कि आसाम में आपके लिए दिखाई गई है। ये आपको आसाम में जो ब्रह्मपुत्रा रिवर है उसके नॉर्थ बैंक पे यानी कि नदर्न बैंक में मिल जाएगा। दारंग और सोनितपुर डिस्ट्रिक्ट है वहां पर। इसे सेंचुरी के तौर पर स्टैब्लिश किया गया था 1985 में। इन्होंने बहुत अच्छे से मन लगा के काम किया तो उनका प्रमोशन कर दिया गया और 1999 में इनको नेशनल पार्क बना दिया गया। ठीक है, नेशनल पार्क बन जाता है ओरंग नेशनल पार्क 1999 में। इसे मिनी काजीरंगा नेशनल पार्क के नाम से भी पुकारा जाता है। भला ऐसा क्यों किया जाता है? काजीरंगा की तुलना में ये छोटा है तो मिनी कहना उचित होगा। अभी हालांकि इसका साइज बहुत बढ़ जाएगा। देखिए ये आसाम की ही लोकेशन है, यहाँ पर देखिए काजीरंगा आपको दिख रहा होगा, that is the Kaziranga. ठीक है, 7 नेशनल पार्क्स यहाँ मैप में इंडिया आसाम के दिखाए गए हैं, दिखा देता हूँ आपको मैं। ये है काजीरंगा, ये है ओरंग जो मैंने आपको बताया, ये है नामेरी, ये है डिब्रू सैखोवा, ये है दिहिंग पटकई, यहाँ पे है मानस और यहाँ पे है रायमोना। तो ये 7 नेशनल पार्क आसाम के इस मैप में दिखाए गए हैं। हम बात कर रहे थे कि इसे मिनी काजीरंगा वो क्यों बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो आपको लैंडस्केप मिलेगा, जमीन मिलेगी या वहाँ पर जो फ्लोरा फौना मिलेगा, मार्सेस, स्ट्रीम्स, ग्रासलैंड्स, वो बिल्कुल वैसे ही हैं जैसे काजीरंगा के हैं। And that is the reason कि इसे मिनी काजीरंगा कहा जाता है। फ्लोरा और फौना से रिच है। Great Indian rhinos, pygmy hog, Asian elephants, wild water buffalo, Bengal tigers, सब कुछ यहाँ आपको मिल जाते हैं। ये सारे जीव आपको यहाँ मिलते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल बायोडाइवर्सिटीज बाई 2030 के बारे में है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने अभी हाल ही में एक रिपोर्ट को रिलीज किया है। उस रिपोर्ट का नाम है biodiversities by 2030 transforming cities relationship with nature. नाम से स्पष्ट है ये सिटीज़ के बारे में है और उनका जो रिलेशन नेचर के साथ है उसको लेकर। बायोडाइवर्सिटीज बाई 2030 जो इनिशिएटिव है ये ज्वाइंट इनिशिएटिव है जिसमें इन्वॉल्व है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम और Alexander von Humboldt biological resource research institute. Further इसे सपोर्ट है कोलंबिया की गवर्नमेंट का भी।
इसके माध्यम से सिटी गवर्नमेंट्स को सपोर्ट किया जा रहा है, बिजनेसेस और सिटीजन्स को भी, कि वो ऐसी सिटीज़ का निर्माण करें जो 2030 तक नेचर के साथ हार्मनी रखती हो, नेचर को आवश्यकता से अधिक एक्सप्लॉइट ना करती हो। इस रिपोर्ट के बारे में अगर हम बात करें तो ये जो रिपोर्ट है ये 2030 का ये जो इनिशिएटिव है उसका की आउटपुट है। जो सिटी है, आपको पता होना चाहिए कि दुनिया भर में जो सिटीज़ हैं वो 80% ग्लोबल इकोनॉमी को कंट्रीब्यूट करते हैं। लेकिन एक बात और भी सच है कि ये 3/4 ग्रीन हाउस गैस के एमिशन को भी अकाउंट करते हैं। 44% जो ग्लोबल जीडीपी है सिटीज़ में, लगभग 31 ट्रिलियन डॉलर के आसपास की, वो नेचर लॉस की वजह से डिसरप्ट हो रही है, क्योंकि हम नेचर को नुकसान पहुंचा रहे हैं। नेचर लॉस को ओवरकम करने का सोल्यूशन क्या हो सकता है? इसका सोल्यूशन है नेचर पॉजिटिव इन्वेस्टमेंट करना, ऐसा इन्वेस्टमेंट जो नेचर फ्रेंडली हो, नेचर बेस्ड सॉल्यूशंस लेकर आना। हमें कुछ ऐसे काम करने होंगे जिससे हमें इकोनॉमिक बेनिफिट तो मिले, लेकिन सिटीज़ ऐसे ना फ्रेम हो कि वो नेचर को नुकसान पहुंचा रही हों। हमें सिटीज़ को ज़्यादा रेजिलिएंट, लिवेबल और कॉम्पिटिटिव बनाना है। हमारा next article eastern swamp deer के बारे में है। जो वल्नरेबल ईस्टर्न स्वैम्प डियर हैं उनकी पॉपुलेशन लगातार गिर रही है काजीरंगा नेशनल पार्क में एंड टाइगर रिजर्व आसाम में। Eastern swamp deer South Asia में बाकी जगहों पे एक्सटिंक्ट हो चुका है, चिंता का विषय है। इसी संबंध में ये आर्टिकल आया है। मैं आपको बता दूं कि स्वैम्प डियर की तीन सब स्पीसीज आपको इंडियन सब कॉन्टिनेंट में मिलती हैं। पहला है वेस्टर्न स्वैम्प डियर जो नेपाल में मिलता है, दूसरा सदर्न स्वैम्प डियर जिसे हार्ड ग्राउंड बारासिंगा भी कहा जाता है, ये आपको सेंट्रल और नॉर्थ इंडिया में मिल जाएगा। तीसरा है ईस्टर्न स्वैम्प डियर, ये काजीरंगा नेशनल पार्क यानी कि आसाम में मिल जाएगा, दुधवा नेशनल पार्क उत्तर प्रदेश में मिल जाएगा। अगर हम बात करते हैं स्वैम्प डियर की तो इसका आईयूसीएन रेड लिस्ट में जो स्टेटस है वो वल्नरेबल है, साइट्स के अपेंडिक्स 1 में है और wild life protection act of 1972 के शेड्यूल 1 में है। काजीरंगा नेशनल पार्क की बात करें तो ये आपको थोड़ा हिस्सा गोलाघाट डिस्ट्रिक्ट में मिलेगा और थोड़ा सा नागांव डिस्ट्रिक्ट में, नागांव डिस्ट्रिक्ट में मिल जाएगा आसाम के। ये ओल्डेस्ट पार्क है आसाम का जो 430 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया कवर करता है, ब्रह्मपुत्रा नदी के किनारे का। फर्दर कार्बी आंगलोंग हिल्स जो इसके साउथ में है उसका हिस्सा भी इसमें कवर हो जाता है। नेशनल हाईवे 37 इस पार्क की एरिया से होकर गुजरता है। Kaziranga national park world heritage site भी है जो फेमस है great Indian one horn rhinos के लिए। 1974 में इसे नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया। ये बर्ड लाइफ इंटरनेशनल के अकॉर्डिंग एक इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया भी है। बायोडाइवर्सिटी यहाँ की काफ़ी बढ़िया है। ये आपको मिलेंगे शेयर फॉरेस्ट, लंबे एलिफेंट ग्रास, मार्शेस और शैलो पूल्स भी मिल जाएंगे। दुनिया की largest population one horn rhinos की यहाँ पे रहती है। कई सारे मैमल्स भी मिलेंगे like tigers, elephants, panthers, bears और थाउजेंड्स की संख्या में बर्ड्स भी आपको यहाँ पे मिलेंगी।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल मिस केरला के बारे में है। डेनिसन बाब मिस केरला एक मछली की प्रजाति है। इसे अभी हाल ही में वाइल्ड प्रोटेक्शन अमेंडमेंट बिल 2021 के शेड्यूल वन में रखा गया है। ये जो एक्वेरिस्ट हैं, जो एक्वेरियम में मछलियों को रखते हैं या ऑर्नामेंट ऑर्नामेंटल फिश ब्रीडर्स हैं, उनको इससे दिक्कत हो रही है because उसके बाद वो मिस केरला को आसानी से ट्रेड नहीं कर पाएंगे। मिस केरला को Denison barb, red line torpedo barb या फिर रोज लाइन शार्क के नाम से पुकारा जाता है। रेड एंड ब्लैक स्ट्रिप्स पाई जाती हैं, इसीलिए एक्वेरियम में लोग इस मछली को देखना पसंद करते हैं। केरला और कर्नाटका में ये बहुत ज़्यादा पाई जाती है। आईयूसीएन स्टेटस इसका इंडेंजर्ड है। ये फास्ट फ्लोइंग हिल स्ट्रीम्स में रहना पसंद करती है और एक्वेरियम ट्रेड के लिए इसे बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट किया जाता है एंड that's why इनकी संख्या दिन ब दिन गिरती जा रही है। India से ऑर्नामेंटल फिश जो एक्सपोर्ट की जाती है उनमें 60 टू 65% तो आपको मिस केरला ही मिल जाएगी। एक तो इनका एक्वेरियम पर्पज से एक्सप्लॉयटेशन किया जाता है, that's why इनकी संख्या कम हो रही है। फर्दर इनका हैबिटेट डिग्रेडेशन भी हो रहा है, deforestation, mining, agriculture, urban expansion, इन सब की वजह से भी इनकी संख्या में कमी देखी जा रही है।
हमारा next question living root bridges of Meghalaya के बारे में है। मैं आपको बता दूं कि यूपीएससी इस टॉपिक से प्रश्न पूछ चुकी है, इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। हाल ही में जूलॉजिकल सर्वे ऑफ India ने कुछ ग्रीन रूल्स तैयार किए हैं जो living bridge, living root bridges तैयार किए जाते हैं north eastern state of Meghalaya में, वहां पर, वहां के लिए। ऑब्जेक्टिव इन ग्रीन रूल्स का यही है कि हम इन लिविंग रूट ब्रिजेस को यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में जगह दे सकें। जो लिविंग रूट ब्रिजेस होते हैं ये एरियल सस्पेंशन ब्रिज होते हैं, मतलब ये दो सिरों से ऐसे बंधे होते हैं, as you can see this in the image, हवा में लटके होते हैं। इन्हें बेसिकली करते क्या है कि जो रबर फिग ट्री होता है उसके जो प्लायबल रूट्स होते हैं, प्लायबल का मतलब होता है लचीला, नरम, उन रूट्स को आपस में गूंथ दिया जाता है। और जैसे जैसे समय बीतता है, कोई मान लीजिए कोई खाड़ी है, कोई रिवर स्ट्रीम है जहां से क्रॉस करने की जरूरत पड़ती है, तो उन्हें वहां पे गूंथ देते हैं। गूंथने के बाद जैसे जैसे समय बीतता जाता है ये रूट्स आपस में और उलझते जाते हैं और रिजल्ट ये होता है कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग ब्रिज के रूप में ये कन्वर्ट हो जाते हैं। जैसे जैसे समय बीतेगा ये ब्रिजेस और मजबूत होते चले जाते हैं। इन ब्रिजेस को लोकली जिंग किएंग जरी कहा जाता है। I repeat, इन्हें लोकली जिंग किएंग जरी कहा जाता है। सदर्न पार्ट जो मेघालय का है वहां पर इन ब्रिजेस को देखना बहुत ही ज्यादा कॉमन है, you can see. आखिर यहाँ पे फिकस इलास्टिका यानी कि रबर के पेड़ों का ही इस्तेमाल क्यों किया जाता है? इसके बेसिकली तीन की कारण हैं। पहला तो इन पेड़ों की रूट्स इलास्टिक होती हैं, नरम होती हैं, लचीली होती हैं। दूसरा, इन्हें आसानी से गूंथा जा सकता है। तीसरा, टफ टेरेन में हमें ब्रिजेस को बनाने की आवश्यकता पड़ती है और ऐसे ही टेरेन में ये पेड़ उगते भी हैं, तो ऐसी जगहों पर इन पेड़ों का इस्तेमाल बहुत ही स्वाभाविक है। दूसरा, ये जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि इन ब्रिजेस को कौन तैयार करता है। देखिए, जो खासी कम्युनिटी है उनके भीतर कुछ सब ट्राइब्स हैं जो इन ब्रिजेस को बनाती हैं। उन्होंने इसे बनाने की शुरुआत कब की, इस बारे में हमें कुछ खास जानकारी नहीं। इतना जानते रहिए कि खासी ट्राइब के लोग ही इन ब्रिजेस को तैयार करते हैं, वो इसमें एक्सपर्ट होते हैं। लेकिन ये दिखाता है कि लोगों की नेचर के साथ रिलेशनशिप एक बढ़िया है। इसके माध्यम से bird, animal, lichens, mushrooms, flowers, trees, ये सभी उसके रीजन में ग्रो करते हैं और इंसानों को आने जाने की जगह मिल जाती है। जो प्रश्न पूछा गया था वो ये है,
भारत के पार्टिकुलर रीजन में जो लोकल लोग हैं वो रूट्स को ट्रेन करते हैं लिविंग ट्री रूट्स के ब्रिजेस के फॉर्म में, स्ट्रीम्स के ऊपर। जैसे जैसे समय बीतता जाता है ये ब्रिज मजबूत होते जाते हैं। इन लिविंग रूट ब्रिजेस को कहाँ पर देखा जा सकता है? That was the question. सही जवाब आपको पता है, that is Meghalaya, यानी कि A will be the answer. हमारा नेक्स्ट आर्टिकल पूमा के बारे में है। जो प्यूमा होते हैं ये बेसिकली आपको अमेरिका के रीजन में मिलते हैं। अमेरिका यहाँ पे हमारा मतलब कॉन्टिनेंट से है, सदर्न अमेरिका, नॉर्दर्न अमेरिका। इनकी रिलेशनशिप जो 485, uh, लिविंग स्पीसीज के साथ है, जिससे वो लिंक्ड होते हैं, या तो वो उन पर डिपेंडेंट हैं या वो स्पीसीज इस, uh, प्यूमा पे डिपेंडेंट है। ये काफ़ी क्रिटिकल रोल प्ले करते हैं इस पूरे इकोसिस्टम को होल्ड करने को लेकर वेस्टर्न हेमिस्फीयर में। ऐसा एक नई स्टडी में निकल के आया है, that was the reason कि puma came in news. Puma, जिसे प्यूमा कॉन्कलर भी कहा जाता है, ये फेलिडे फैमिली का एक जीव है जिसे माउंटेन लॉयन, काउगर या फिर कैटामाउंट भी कहा जाता है। कैटामाउंट आर्किक मतलब प्राचीन इसका मतलब है, और काउगर का मतलब वही अमेरिकी तेंदुआ होता है। ये बड़े ब्राउन कलर के न्यू वर्ल्ड कैट हैं जिनका साइज जगुआर के जैसा ही होता है। ये काफ़ी बड़े जगह में पाए जाते हैं, लगभग 28 कंट्रीज हैं अमेरिकाज की जहां पर आपको प्यूमा मिल जाएंगे। लेकिन इतनी बड़ी संख्या में पाए जाने के बावजूद इनके बारे में इंसानों को कम ही समझ है, and that was the reason कि इनकी संख्या दिन ब दिन गिरती जा रही है। प्यूमाज की जो हैबिटेट हैं वो काफ़ी वाइड है, जैसे कि हम बात कर रहे थे बहुत सारी जगहों पे पाए जाते हैं। तो डिजर्ट्स, स्क्रब, वो जो डेजर्ट वाला एरिया है, झाड़, झाड़ियों वाला एरिया, या फिर चैपरल, स्वैम्प, फॉरेस्ट, इन जगहों पे पाए जाते हैं। कुल मिला के मैं आपको ये कहूँ कि खुले एरिया में रहना पसंद नहीं करते, लाइक एग्रीकल्चर एरिया हो या फिर फ्लैट लैंड हो, ये वहाँ नहीं जाएंगे। ये जहाँ भी रहते हैं वहाँ उन्हें कैनोपी चाहिए, मतलब ये छुपने की जगह हमेशा देख के रखते हैं। जो स्पीसीज होती हैं वो इल्यूजिव होती हैं, मतलब इन्हें कम ही देखा जाता है, ये खुद को छुपा के रखते हैं। कई बार ऐसा माना जाता है कि ये विशियस हैं, मतलब कि खतरनाक हैं, सॉलिटरी प्रेडेटर हैं, अकेले शिकार करते हैं। इसी वजह से इनका अक्सर प्रोसिक्यूशन किया जाता है और ह्यूमन प्यूमा कॉन्फ्लिक्ट में अक्सर इनकी जान जाती है। आईयूसीएन ने अपनी रेड लिस्ट में इन्हें लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में डाला है बिकॉज इनकी संख्या इनफ है। इनके थ्रेट का कारण बेसिकली ये है कि इनका हैबिटेट खत्म हो रहा है, इंसानों के साथ कॉन्फ्लिक्ट में इनकी जान जाती है और कई बार इनका शिकार भी कर लिया जाता है। हमारा next article Asia ministerial conference on tiger conservation के बारे में है। हमारे यूनियन एनवायरनमेंट मिनिस्टर ने अभी हाल ही में fourth Asian ministerial conference on tiger conservation को अभी एड्रेस किया। इस पूरे कॉन्फ्रेंस को आयोजित किया गया, ऑर्गेनाइज किया गया गवर्नमेंट ऑफ मलेशिया ने, कोलैबोरेशन रहा ग्लोबल टाइगर फोरम यानी कि जीटीएफ का। तो जीटीएफ और मलेशिया की गवर्नमेंट ने मिलकर इस पूरे कॉन्फ्रेंस को आयोजित किया। इस कॉन्फ्रेंस में जो तेरह टाइगर रेंज कंट्रीज हैं जहां पर टाइगर्स पाए जाते हैं, उनके द्वारा कुआलालंपुर ज्वाइंट स्टेटमेंट अडॉप्ट किया गया कि हम टाइगर को कैसे कंजर्व करेंगे और आने वाले समय में हमारी क्या ज्वाइंट कमिटमेंट्स रहेंगी। जो तेरह टाइगर रेंज कंट्रीज हैं टीआरसी, जहां पर टाइगर्स पाए जाते हैं, those are Malaysia, Bangladesh, Bhutan, Cambodia, China, India, Indonesia, Laos, Myanmar, Nepal, Russia, Thailand और वियतनाम। ये तेरह देश हैं। इन देशों के नाम आप जरूर से याद रखिए, क्योंकि अगर किसी भी ग्रुपिंग में देशों की संख्या दस पंद्रह हो तो प्रश्न पूछे जा सकते हैं कौन है कौन नहीं है, you must know. इस कॉन्फ्रेंस की क्या हाईलाइट्स रही? इंडिया टाइगर रिच कंट्रीज को फैसिलिटेट करेगा ताकि हम न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन को फाइनलाइज कर सकें, जो ग्लोबल टाइगर समिट होने वाली है रशिया के व्लादिवोस्तोक में। उसके दौरान प्री टाइगर समिट के दौरान दो हज़ार दस में इंडिया ने इस संबंध में एक ड्राफ्ट डिक्लेरेशन तैयार किया था ग्लोबल टाइगर समिट के लिए, उसे फाइनलाइज किया गया था। जो मिनिस्टर हैं उन्होंने इंडिया की जो टाइगर कंजर्वेशन को लेकर अचीवमेंट रही है उसे हाईलाइट किया कि हमने महज चार सालों में टाइगर की पॉपुलेशन को इंडिया में डबल किया और ये जो हमारा टारगेट था उससे ज़्यादा रहा। कंजर्वेशन अश्योर्ड टाइगर स्टैंडर्ड यानी कि सी ए टी एस ने एक्रीडिटेशन के माध्यम से चौदह टाइगर रिजर्व कंट्रीज को चूज किया है। बेसिकली यहाँ पे हम बात कर रहे हैं इंडिया में चौदह टाइगर रिजर्व को मान्यता दी है। टाइगर रिजर्व तो बहुत सारे हैं बट मान्यता सी ए टी एस के दौरान चौदह को दी गई है। टाइगर रीलोकेशन प्रोजेक्ट्स इंडिया में काफ़ी सक्सेसफुल रहे हैं। हमने राजाजी टाइगर रिजर्व में भारत के वेस्टर्न पार्ट में टाइगर्स को रिलोकेट किया सक्सेसफुली और हमारा plan Kanha tiger reserve Madhya Pradesh में भी टाइगर्स को रिलोकेट करने का है। Wild life protection act of nineteen seventy two में टाइगर्स को शेड्यूल वन में रखा गया है। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में ये आपको मिलेंगे इंडेंजर्ड कैटेगरी में और साइट्स के मिलेंगे अपेंडिक्स वन में, जो कि इलीगल ट्रेड को रोकने की कोशिश करता है। बात करते हैं जीटीएफ की, यानी कि ग्लोबल टाइगर फोरम। ये एकमात्र इंटर गवर्नमेंटल इंटरनेशनल बॉडी है जिसके मेंबर कंट्रीज खुद से सामने आते हैं और कैंपेन करते हैं टाइगर को प्रोटेक्ट करने के लिए। नाइनटीन नाइंटी थ्री में इसे फॉर्म किया गया था। ये हेडक्वार्टर्ड है इंडिया की न्यू दिल्ली में। फंक्शनिंग यही है कि ये हर तीन साल में एक बार मीटिंग करते हैं अपनी जनरल असेंबली की, और इनकी स्टैंडिंग कमेटी मीटिंग साल में कम से कम एक बार होती है। जो चेयरपर्सन होते हैं वो इन्हीं जो टाइगर रेंज कंट्रीज हैं उनमें से जो वहाँ के मिनिस्टर्स हैं उन्हीं में से एक होते हैं, जिनका टर्म तीन सालों का होता है। यहाँ पर जो देश शामिल हैं टाइगर रेंज कंट्रीज में से जो ग्लोबल टाइगर फोरम का हिस्सा हैं वो हैं Bangladesh, Bhutan, Nepal, Myanmar, India, Vietnam और Cambodia. आर्टिकल केरला बर्ड एटलस के बारे में है। एटलस बेसिकली एक डॉक्यूमेंट होता है जिसमें सारी जानकारी बहुत ही डिटेल में होती है। अगर ये बर्ड एटलस है इसका मतलब ये है कि कौन सी एरिया में कौन सी बर्ड पाई जाती है, उनका क्या स्टेटस है, लाइक वो रेयर हैं, बहुत ज़्यादा रेयर हैं, उनका पूरा प्रॉपर क्लासिफिकेशन आपको इस बर्ड एटलस में मिलेगा। ये बर्ड एटलस अभी हाल ही में केरला में तैयार किया गया है और ध्यान दीजिएगा कि इस प्रकार का स्टेट लेवल पे पहला बर्ड एटलस है जो इंडिया में तैयार किया गया। एक बेसलाइन डेटा प्रोवाइड करवाएगा कि बर्ड स्पीसीज कहाँ पे किस संख्या में पाई जा रही हैं। केबीए को साल में दो बार इवेल्युएशन में रखा जाता है, मतलब बर्ड एटलस के लिए जो सर्वे किया जाता है वो साल में दो बार किया जाता है और लगभग एक बार में साठ दिनों का समय लग जाता है।
एक बार तो ये जुलाई से सितंबर के महीने में होता है और दूसरा जनवरी से मार्च महीने में। 2015 से 20 तक का डेटा यहाँ पे निकाल के इवेल्युएशन में लिया गया है। सिटीजन साइंस ड्रिवन एक्सरसाइज है, जिसमें 1000 वॉलंटियर्स जो बर्ड वॉचिंग कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, जिनको बर्ड्स में इंटरेस्ट होता है, उन्हें शामिल किया गया इसमें। जो केबीए है उसमें लगभग 3 लाख रिकॉर्ड्स तैयार किए गए हैं तीन सौ इकसठ, थ्री सिक्सटी वन पक्षियों की प्रजातियों के, जिनमें 94 हैं वेरी रेयर स्पीसीज, 103 हैं रेयर स्पीसीज, 110 हैं कॉमन स्पीसीज, 44 हैं वेरी कॉमन स्पीसीज, 10 है मोस्ट एबंडेंट स्पीसीज जो बहुत ज्यादा मात्रा में पाई जाती, बहुत ज्यादा संख्या में पाई जाती हैं। ड्राई सीजन में हमने ये देखा कि वेट सीजन की तुलना में जो स्पीसीज रिचनेस है वो ज़्यादा देखी गई। हमें ऐसा लगता है कि वेट सीजन में वो ज़्यादा दिखेंगे, बट ऐसा है नहीं, ड्राई सीजन में पक्षी ज़्यादा देखे गए हैं। एशिया का लार्जेस्ट बर्ड एटलस है ये। अगर हम ज्योग्राफिकल एक्सटेंट की बात करें, लगभग 25,000 यहाँ पर स्पीसीज कवरेज जो है वो 25,000 चेकलिस्ट में से तैयार किया गया है। तो सैंपल्स बहुत ज़्यादा कलेक्ट किए गए हैं। हमारा next article state environmental impact assessment agencies यानी कि सिया के बारे में है। देखिए, अगर कोई बहुत बड़ा इन्वायरमेंटल प्रोजेक्ट है तो उसे सेंटर से क्लियरेंस लेना होता है, उस प्रोजेक्ट के लिए क्लियरेंस सेंट्रल गवर्नमेंट देता है। लेकिन अगर कोई प्रोजेक्ट बहुत बड़ा नहीं है, छोटे प्रोजेक्ट्स को स्टेट गवर्नमेंट्स अप्रूवल देते हैं। स्टेट गवर्नमेंट की ओर से एक एजेंसी है जो इन छोटे प्रोजेक्ट्स को अप्रूवल देती है, जिसे कहा जाता है SEIAA, state environmental impact assessment agency. अभी हाल ही में यूनियन एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने एक प्रपोजल दिया है जिसके माध्यम से वो राज्यों को रैंक करेंगे और इंसेंटिवाइज करेंगे जो एनवायरमेंटल क्लियरेंस इंफ्रा प्रोजेक्ट्स को जल्दी दे देंगे। इसको लेकर एनवायरमेंटलिस्ट काफी ज्यादा नाराज हैं। उनका कहना है कि ऐसे हड़बड़ी में तो एनवायरमेंट का ध्यान ही नहीं रखा जाएगा और अनावश्यक क्लियरेंस दे दिए जाएंगे। जो सिया है इसमें स्टेट ऑफिसर्स इंडिपेंडेंट एक्सपर्ट्स होते हैं जो इंफ्रा प्रोजेक्ट्स को इवेल्युएट करके उन्हें अप्रूव करते हैं। अगर बड़े प्रोजेक्ट्स हैं उन्हें कैटेगरी ए में डाला जाता है और वहां सेंटर का क्लियरेंस चाहिए। छोटे प्रोजेक्ट्स कैटेगरी बी में आते हैं जहां स्टेट की एजेंसी सिया उन्हें अप्रूवल दे देती है। इसमें building construction, small mining, small industry projects ये सब आ जाते हैं जो कम पोल्यूशन फैलाते हैं। जो कंपनीज हैं वो सिया के लिए डॉक्यूमेंट्स को परिवेश नाम के पोर्टल पे अपलोड कर देते हैं और उसे ये एजेंसी इवेल्युएट करती है। 7 क्राइटेरिया अभी बताए हैं यूनियन एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री में, जिसके माध्यम से वो इन स्टेट्स को इवेल्युएट करेंगे वो कितनी जल्दी क्लियरेंस दे रहे हैं, ताकि ट्रांसपेरेंसी, एफिशिएंसी, अकाउंटेबिलिटी बनी रहे। अगर किसी प्रोजेक्ट को 80 दिनों से कम समय में क्लियरेंस मिल जाता है तो उस राज्य को मिलेंगे 2 पॉइंट्स। अगर 105 दिन का समय लगता है तो एक, उससे ज्यादा तो कोई पॉइंट नहीं मिलेगा। इससे राज्यों में एक होड़ मचेगी कि वो ज्यादा क्लियरेंस दें, प्रोजेक्ट्स इससे बढ़ेंगे, डेवलपमेंट होगा, लेकिन हाँ एनवायरनमेंट तो थोड़ा बहुत थ्रेट में जाएगा ही।
अगली पीस ऑफ इंफॉर्मेशन है नजफगढ़ झील के बारे में। नजफगढ़ झील को हाल ही में जो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है उसने बोला है दिल्ली और हरियाणा की सरकार को कि अपने मैनेजमेंट प्लान को इंप्लीमेंट करिए और किसी तरह इस झील को पुनर्जीवित करिए। असल में नजफगढ़ एक इलाका है दिल्ली और दिल्ली के पास जो हरियाणा से लगता है, और यहाँ पर एक बड़ा सा ड्रेन है जिसे नाला कहते हैं, और ये बहुत ही ज़्यादा इसके अंदर पॉल्यूटेड वाटर बहता है या वेस्ट बहता है एक तरह से। तो इसके पास एक आगे जाकर एक नजफगढ़ झील बनती है जो कि एक ट्रांस बाउंड्री वेटलैंड है। ये वेटलैंड कहाँ पर है? जैसे मैंने बताया हरियाणा और दिल्ली की बॉर्डर पर है। और यहाँ पर क्योंकि वेटलैंड है तो कई सारी बर्ड स्पीसीज आती हैं जिनमें कि Egyptian vulture, sarus crane, steppe eagle, great spotted eagle जैसी जानवर हैं या चिड़ियाँ हैं, पक्षियाँ हैं, सॉरी माफ़ कीजिएगा। और ये सब यहाँ देखी जाती हैं। तो इनमें जो पोल्यूशन ज़्यादा फैल गया था ड्रेन की वजह से, उसको लेकर एक एनवायरनमेंट मैनेजमेंट प्लान स्थापित किया गया था ताकि जब इसे वेटलैंड डिक्लेयर किया गया नजफगढ़ लेक को, तो उसके बाद की क्या-क्या तरीका होगा जिसके तहत इसको और ज़्यादा क्लीन किया जाए, इसको और ज़्यादा सस्टेन किया जाए। तो इसके आसपास कंस्ट्रक्शन अलाउड नहीं है। सीजनल फ्लडिंग के लिए इसके आसपास एक एम्बैंकमेंट बनाने की बात की गई। एक जो इसके, इसके अंदर वाटर हाइसेंथ है जो कि एक पौधा होता है जो किसी भी वेटलैंड को पूरी तरह भर देता है और वहाँ की न्यूट्रिशन को खत्म कर देता है, उसको हटाने की बात हुई। और जो इन्वेसिव स्पीसीज हैं जो लेक को पूरी तरह इकोसिस्टम को बर्बाद करते हैं, उनको हटाने की बात हो रही है। तो बेसिकली नजफगढ़, नजफगढ़ झील कहाँ पर है और किस प्लान के अंतर्गत इसके ऊपर बात हो रही है ये आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे एक बड़ा सा ड्रेन है नजफगढ़ लेक का, एक जो ड्रेन नजफगढ़ ड्रेन, उसकी वजह से ही बहुत ज़्यादा यहाँ पर जो साहिबी रिवर है और जो ये वेटलैंड है इसमें इतना ज़्यादा कचरा, इतना ज़्यादा पोल्यूशन फैलता है कि यहाँ पशु पक्षियों का सस्टेन करना मुश्किल हो जाता है। अगला आर्टिकल बात करता है climate hazards and vulnerability atlas of India के बारे में। देखिए ये टॉपिक जो है वैसे उतना इंपॉर्टेंट आपके प्रीलिम्स के हिसाब से नहीं है, पर अक्सर मेंस में आपको ज्योग्राफी में या डिजास्टर मैनेजमेंट्स में मैनेजमेंट में ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जहां आपको बोला जाता है कि चलिए आप बताइए इंडिया के हजार्ड एरियाज के बारे में, या बताइए कि वल्नरेबिलिटी कितनी है इंडिया में टुवर्ड्स डिजास्टर मैनेजमेंट। तो वहाँ अगर आप ऐसा एक हैंड ड्रॉन मैप बना दें साइड में अपने आंसर के साथ, तो आपको एडिशनल मार्क्स मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो अब जैसे आईएमडी यानी इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने ये जो अपना एटलस निकाला है क्लाइमेट हजार्ड और वल्नरेबिलिटी का, ये आपको इस तरह दिख रहा है, जिसको आप बेसिकली बस याद रखिए किन एरियाज में ज़्यादा साइक्लोन्स आते हैं। नॉर्मली भी आप बता सकते हैं कि साइक्लोन्स कहाँ ज़्यादा आते होंगे, वेस्ट बंगाल का रीजन हो गया, उड़ीसा का रीजन हो गया, थोड़ा बहुत गुजरात में, तो वही कहानी है। पर ये मैप अगर आप देख लें और इसको अपने पास नोट, नोट डाउन कर लें कहीं इसके सेक्शंस, ताकि अगर आप आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करें तो वहाँ ऐसे flow chart type normal maps India का बना के इंडिकेट कर दें तो आपके नंबर्स काफ़ी बढ़ते हैं। तो सीआरएस जो है वहाँ के ऑफिस से ये एटलस निकला है, जिसमें बताया गया है कि प्राइमरीली जो एरिया है वो है वेस्टर्न बंगाल का, वेस्ट बंगाल का 24 परगना डिस्ट्रिक्ट, फिर पूर्वा मेदिनीपुर जो वेस्ट बंगाल में पड़ता है, वहाँ पे हाईएस्ट साइक्लोन वल्नरेबिलिटी है इंडिया की। कहाँ पर? पूर्वा मेदिनीपुर वेस्ट बंगाल में। होता ये कि अगर आपको ऑप्शन में उड़ीसा का कोई एरिया पूछा होता और ऊपर वेस्ट बंगाल का ऑप्शन होता तो अक्सर चांसेस होते हैं कि लोग उड़ीसा टिक कर देते हैं, पर वो है पूर्वी मेदिनीपुर जो कि है वेस्ट बंगाल में, पूर्व मेदिनीपुर सॉरी ये नाम है इसका। और जो एक नॉर्मल ऑब्जर्वेशन है कि ईस्टर्न कोस्ट जो है इंडिया का ज़्यादा वल्नरेबल होता है साइक्लोन के मामले में, वो हमें पता ही है। इसके बाद जो अगली न्यूज़ आर्टिकल है वो है स्पॉट बिल्ड पेलिकन के बारे में। ये असल में एक पक्षी है जो कि पेलिकन फैमिली से आती है, जिनकी बहुत सारी, जिनकी बहुत सी मौतें हुई because of nematode infection. Nematode एक तरह का, जिसे हम कह सकते हैं, पैरासाइट है जो इंटेस्टाइन में भी पाया जाता है, ऐसा पैरासाइट नेमाटोड, उससे काफ़ी इन्फेक्टेड हो गए हैं कई सारे ये जो पेलिकॉन बर्ड्स है, स्पॉट बिल्ड पेलिकॉन, ये इनका जो आईयूसीएन स्टेटस है वो अभी नियर थ्रेटेंड है। तो तेलिनापुरम आंध्र प्रदेश में एक जगह है जो इम्पॉर्टेंट बर्ड एरिया है, वहाँ पर कई इन बर्ड्स की मृत्यु हो गई इसी नेमाटोड इन्फेक्शन के चक्कर में। ये असल में सदर्न एशिया, ईरान वगैरह में ब्रीड करते हैं बर्ड्स और काफ़ी मात्रा में कोस्टल एरियाज में मिलते हैं, और ये लिमिटेड है इंडिया, श्रीलंका, कंबोडिया में इनकी ब्रीडिंग पॉपुलेशन पेलिकन स्पीसीज़ की। तो इनकी मृत्यु ने काफ़ी न्यूज़ बनाई। असल में ये इनका स्टेटस क्या है, नियर थ्रेटेड, शेड्यूल 4 के अंतर्गत आते हैं, और नेमाटोड इन्फेक्शन की वजह से इनकी मास डेथ्स हुई हैं। ये बात हो गई इनके बारे में।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल सेप्टेमेरेंथस के बारे में है। ये एक पैरासाइटिक फ्लावरिंग प्लांट है, उसका नया जीनस है। निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड्स में इसे डिस्कवर किया गया है। ये जो पैरासाइटिक फ्लावरिंग प्लांट है इसका रूट स्ट्रक्चर थोड़ा मॉडिफाइड होता है, जहां पर आपको इसकी स्टेम्स में ही रूट्स देखने को मिल जाती हैं। जो प्लांट है वो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट के रीजन में पाया जाता है। बेसिकली अंडमान और निकोबार ग्रुप के बीच में जो एक बायोडाइवर्सिटी रीजन है जो 160 किलोमीटर के आसपास का है, वहां पर टाइडल फ्लो भी देखने को मिलता है, वहां पर यह प्रजाति पाई गई है। जो लीव्स हैं ये हार्ट शेप की होती हैं और इसमें जो इसका आगे का टिप होता है वो थोड़ा लंबा होता है, ठीक है, कुछ ऐसा। फर्दर इसकी जो ओवरी, फ्रूट या सीड्स होते हैं वो अर्दन पॉट शेप के होते हैं, मतलब घड़े की तरह होते हैं। जो नेम है सेप्टेमेरेंथस, ये लैटिन वर्ड सेप्टम से निकला है, जिसका मतलब होता है सात। ये इसके फ्लावर के अरेंज, अरेंजमेंट के बेसिस पे नाम दिया गया है। सात फ्लावर्स के क्रम में इसे देखा जाता है। एक प्रश्न है यहाँ पर, 2019 में यह प्रश्न पूछा था यूपीएससी ने कि हिमालयन नेटल जो हाल फिलहाल में न्यूज में रहा है, ये अवेयरनेस फैलाने के पर्पज से देखा जा रहा है इसकी इंपॉर्टेंस को। ये एक सस्टेनेबल सोर्स किस चीज के लिए माना जा रहा है? ऑप्शंस थे anti malarial drug, biodiesel, pulp for paper industry या टेक्सटाइल फाइबर। इसका जवाब बताऊं या ना बताऊं? देखिए एक का तो मैंने ऑलरेडी आपको बताया नहीं है, उसका आपको बताना है, इसका मैं बता देता हूं। टेक्सटाइल फाइबर के लिए ये सोर्स ऑफ सस्टेनेबल एक मीन्स माना जा रहा है, ठीक है।
इस आर्टिकल में हम बात करेंगे कैनरी ब्लैक बी के बारे में। देखिए, नाम से ही पता लग गया होगा आपको, ये आपको कैनरी आइलैंड में देखने को मिल रही है। अभी हाल फिलहाल में कैनरी आइलैंड में एक वॉल्केनो इरप्ट हुआ था कुमरे वाइजा में। यहाँ पे बहुत सी मधुमक्खियां आपकी जिंदा पाई गई हैं अपने हाइव में। अब ये जो आपकी मधुमक्खियां हैं ये यूज करती हैं प्रोपोलिस को। अब ये एक तरह का रीजन है जो कहीं ना कहीं एक मिक्सचर है आपके ब्लू ग्लू की तरह।
अब ये जो ब्लू ग्लू है ये करती क्या है? बेसिकली जब भी कोई बी आपकी प्लांट या बड्स पे बैठती है वहां से ये इसको लेके आती है, इसको ये यूज करती है अपने हाइव को कवर करने के लिए जब भी बारिश वगैरह होती है। बट वॉल्केनो के केस में भी हमें सेम चीज देखने को मिल रही है जिससे ये अपने आप को प्रोटेक्ट कर पाई। इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। आइए।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.